हाय गाइस, FilmiFever में आपका स्वागत है दोस्तों। बॉलीवुड के खिलाड़ी कहे जाने वाले अक्षय कुमार की पिछली कुछ फिल्में बॉक्स ऑफिस पर अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पा रही है। हाल ही में इनकी फिल्म आई थी सरफिरा और इस फिल्म को क्रिटिकली अक्लेमेशन मिला था, बहुत लोगों ने इस फिल्म को पसंद किया था, लेकिन उसके बावजूद बॉक्स ऑफिस पर जितनी हम उम्मीद कर रहे थे वैसा कलेक्शन इस फिल्म ने नहीं किया था। अब सरफिरा के बाद एक और फिल्म अक्षय कुमार की रिलीज हो चुकी है जिसका नाम है खेल खेल में। आपको बता दूं ये एक कॉमेडी फिल्म है, ओके। और कॉमेडी फिल्मों की अगर बात की जाए तो अक्षय कुमार की तो एक तरह से महारत हासिल है उनको, और बहुत सारे कॉमिक टाइमिंग के हिसाब से वो अपने कैरेक्टर्स को पोर्ट्रे करते हैं, चाहे वो हेरा फेरी हो, गरम मसाला जैसी फिल्में हो, हे बीबी हो, अच्छा उन्होंने प्रदर्शन किया, लोग पसंद करते हैं। प्रियदर्शन की फिल्में हो, सब में वो अच्छा करते हैं। लेकिन उनके इस अवतार को काफ़ी लोग मिस कर रहे हैं, ठीक है। तो बहुत दिनों बाद एक कॉमेडी फिल्म में आए हैं, क्या इस फिल्म में अक्षय कुमार ने वैसा दमखम दिखाया है? और अगर दमखम दिखाया है, वाकई फिल्म अच्छी है, तो क्या ये बॉक्स ऑफिस पर अच्छा प्रदर्शन करेगी कि नहीं करेगी? आइए इस पर हम चर्चा करते हैं। तो ओवरऑल ये फिल्म जो है कॉमेडी फिल्म है और यहाँ पर मेनली तीन कपल्स को दिखाया जा रहा है। पहले कपल की अगर बात की जाए तो ऋषभ यानी कि अक्षय कुमार और वर्तिका यानी कि वाणी कपूर। अक्षय कुमार जो है ऑलरेडी शादीशुदा थे और उनकी एक बेटी थी, लेकिन उनकी जो पहली वाइफ है वो मर चुकी है, जिसके बाद उन्होंने दूसरी शादी की है वर्तिका से यानी वाणी कपूर से। दूसरे कपल की बात की जाए तो हरप्रीत कपल है। हस्बैंड की बात की जाए एमी विर्क है, उनका नाम है हरप्रीत, और वाइफ की बात की जाए तो Taapsee Pannu, उनका भी नाम है हरप्रीत। और इन दोनों की जो जोड़ी है वो थोड़ी सी बेमेल नज़र आती है, जैसे लगता है गांव और शहर मिल गए हैं, या फिर इनमें से कोई एक अच्छी खासी अंग्रेजी बोल लेता है और कोई अंग्रेजी बोलने में थोड़ी सी मुश्किल होती है। उसके अलावा तीसरे कपल की बात की जाए तो समर और नैना है। समर की बात की जाए तो आदित्य सील और नैना की बात की जाए तो प्रज्ञा जायसवाल। तो इस कपल की बात यह है कि जो हस्बैंड है वो एक्चुअली में जिस कंपनी में काम करता है उस कंपनी के मालिक कोई और नहीं, खुद उसकी वाइफ जो है यानी कि नैना उसके पिता हैं। और वो यहाँ पर लगातार ये प्रूव करने की कोशिश कर रहा है कि वो यहाँ तक अगर पहुँचा है तो अच्छा काम करने की वजह से पहुँचा है, ना कि वो सिर्फ एक दामाद होने के नाते पहुँचा है। तो ये तीन मेनली कपल्स हैं जो आपस में दोस्त भी हैं और एक शादी में शामिल हुए हैं। और इनमें एक और जो दोस्त है वो भी शामिल होने वाला है जिसका नाम है कबीर। और कहा यह जा रहा था कि कबीर जो है अपनी गर्लफ्रेंड के साथ वो इस शादी में आएगा, लेकिन वो अकेला ही शादी में आया। तो ओवरऑल तीन कपल्स जो हैं, हस्बैंड वाइफ तीनों के तीनों यानी छः लोग और एक और दोस्त यानी कबीर Fardeen Khan, तो ये सातों लोग एक जगह पर इकट्ठे होते हैं और आपस में बातें चलती है कि यार जो मर्द जो होते हैं एक दूसरे के सीक्रेट को छुपाते हैं। तो वहाँ से एक नए खेल की शुरुआत हो जाती है आ, कि जो भी आ, जिनके पास भी फ़ोन है, जो भी मैसेजेस वगैरह आएंगे, कॉल्स वगैरह आएंगे, आ, उसको सबके सामने वो रिवील करेंगे, ठीक है, उसके सबके सामने वो पढ़ेंगे। तो इस तरह का खेल जो होता है, इस तरह का जो चैलेंज हो जाता है, यहाँ से शुरुआत होता है, ठीक है। लोगों को काफ़ी एक्साइटिंग लगता है, लेकिन बाद में धीरे धीरे चीज़ें जब मरे हुए जो मुर्दे होते हैं वो कैसे निकलने शुरू हो जाते हैं, कुछ वैसा ही माहौल हो जाता है। हिंदी में अगर बात की जाए तो अनर्थ यानी कि सब कुछ तहस नहस, और इंग्लिश में की जाए तो अनर्थ, कुछ सीक्रेट्स बाहर निकल कर आते हैं। तो इस तरह का माहौल होता है और जैसी ही चीज़ें हो जाती हैं तो ज़िंदगी कुछ अलग सी हो जाती है। एक गे इंसान की जो ज़िंदगी होती है उसकी ज़िंदगी किस हिसाब से मुश्किलों भरी रहती है वो भी बताने की कोशिश की गई है, ठीक है। तो ये सारे मुद्दे हैं, बताने की कोशिश की जा रही है, इस तरह की कहानी है। और जब भी ये सारी चीज़ें होती हैं, सीक्रेट्स रिवील होते हैं, एक दूसरे के बारे में बहुत सारी चीज़ें पता चलती हैं, तो झगड़े होते हैं, नोक-झोंक होते हैं, कॉमेडी होती है, पंचेस होते हैं। तो ये सारी चीज़ें देखने में अच्छी लगती है, एंजॉय आप कर सकते हैं। और स्पेशली शादीशुदा हैं तो और भी आपको ज़्यादा मज़ा आ सकता है। लेकिन ओवरऑल ठीक है, मतलब मुझे तो एक हिसाब से फिल्म अच्छी ही लगी है, कॉमेडी के हिसाब से देखा जाए। और अक्षय कुमार को जिस अंदाज़ में हम देखना चाहते हैं बिल्कुल वैसे नज़र आ रहे हैं। एक लाइट हार्टेड एंटरटेनिंग और कॉमेडी वाली फिल्म है, तो यार आप इंजॉय करने जा सकते हैं मेरे ख्याल से। फिल्म में ऐसा कुछ ख़राब तो मुझे लगा नहीं है। हाँ, एक चीज़ मैं कह सकता हूँ कि फिल्म की और स्क्रिप्ट की जो डिमांड है उसके हिसाब से फिल्म बनाई गई है, लेकिन काफ़ी लोगों को ये लग सकता है कि एक पर्टिकुलर हॉल में, एक पर्टिकुलर घर के अंदर ज़्यादातर फिल्म की शूटिंग हुई है, फिल्माए गए हैं। लेकिन मैं कहूँगा जो स्क्रिप्ट की डिमांड है उसके हिसाब से ये फिल्म बनाई गई है और ओवरऑल जो एक तरह से एंटरटेनिंग फिल्म बोल सकते हैं वैसी ही फिल्म है। तो मुझे एक हिसाब से ठीक फिल्म लगी है, अच्छी फिल्म है, आप फिल्म देखने जा सकते हैं इंडिपेंडेंस डे के दौरान। लाइट हार्टेड फिल्म है, आप इंजॉय कर सकते हैं, हंस सकते हैं आप, ठीक है। अगर फिल्म की रेटिंग की बात की जाए तो फिल्म को मैं थ्री स्टार्स में देना चाहूँगा आउट ऑफ फाइव, ठीक है। तीन स्टार तो डिज़र्व करती है, लेकिन ये एक कॉमेडी के नज़रिए से देखा जाए और जिस हिसाब से ज़्यादा प्रोडक्शन वैल्यू तो नहीं डाला गया, लेकिन ओवरऑल ठीक ही लग रहा है, तो मैं कह सकता हूँ ये एक वॉचेबल फिल्म है और थ्री स्टार्स जो है मेरी तरफ से डिज़र्व करती है। और अक्षय कुमार इस फिल्म में कॉमेडी करते हुए अच्छे लग रहे हैं। तो क्या कहना चाहते हैं मेरे ओपिनियन को लेकर दोस्तों, ज़रूर बताएं हमारे कमेंट सेक्शन पर। और दोस्तों देखते रहे आपका अपना channel FilmiFever. This is Ravi Gupta signing off. Thank you so much for watching this video. I will see you in next video soon. Bye bye.